24 अप्रैल 2023 की शाम पटना के एक शानदार बैंक्वेट हॉल में एक इंगेजमेंट समारोह हो रहा था। जिस युवक का इंगेजमेंट होना था उसका नाम चेतन आनंद था और उसकी होने वाली पत्नी आयुषी सिंह। रिंग समारोह के तुरंत बाद चेतन और आयुषी ने जिस व्यक्ति को सबसे पहले पैर छूकर प्रणाम किया वह लालू यादव के पुत्र और बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव थे। और पैर छू करके प्रणाम करने वाला जो शख्स था वो आनंद मोहन के पुत्र थे। आनंद मोहन और लालू प्रसाद यादव बिहार में 90 के दशक में दो ऐसे चिर प्रतिद्वंदी थे जिसे लेकर बिहार में कई बार संग्राम हो जाता था। 90 के दशक में जब लालू अपने पीक पर थे, आनंद मोहन ने लालू के विरोध में ही अपनी राजनीति शुरू की थी। लालू मंडल कमीशन के प्रणेता बन रहे थे और आनंद मोहन उसी मंडल कमीशन के विरोध में अग्री जाति के नेता बनकर उभर रहे थे। लालू प्रसाद यादव मंडल आयोग के सबसे बड़े नेता देश में उभर रहे थे। विश्वनाथ प्रताप सिंह ने मंडल कमीशन भले ही लागू किया हो, लेकिन अक्सर बिहार में कहा जाता है कि जिस तरह से पतंग किसी ने काटा, लेकिन एक उदंड बच्चा पतंग कटे पतंग को लेकर उड़ जाता है और वह समझता है कि पतंग उसी का है, उसी ने काटा है। वैसे ही लालू ने विश्वनाथ प्रताप सिंह द्वारा लागू किए मंडल आयोग के मंडल कमीशन के फायदे को भुना लिया था। बिहार में जातिवाद का उग्र स्वरूप देखने को मिल रहा था। लालू पिछड़ी जातियों के प्रणेता बनकर उभरे थे। लालू ने एक नारा दिया था, भूरा बाल साफ करो, मतलब भूमिहार, ब्राह्मण, राजपूत और लाला, इन चार जातियों के खिलाफ पूरे बिहार के पिछड़ी जाति और मुसलमानों को लालू ने एकजुट करना शुरू किया। लेकिन कहते हैं कि जब तक आपका दुश्मन कोई बड़ा नहीं हो, आपका कद बड़ा नहीं होता। लालू प्रसाद यादव ने उसी दौर में आनंद मोहन को तैयार किया।
वो कैसे? दरअसल बिहार में लालू का प्रभुत्व था, बिहार में जंगल राज का वो दौर था और बिहार के लोग अपने बच्चों को दिल्ली, बेंगलोर और कोटा भेजने लगे थे पढ़ने के लिए। लोग मजदूरी करने के लिए रोजगार के तलाश में मुंबई और कोलकाता भाग रहे थे। बिहार में पलायन तेज चल रहा था। बिहार और बिहार के अंदर अपहरण उद्योग बड़े पैमाने पर था। इस उद्योग का फायदा सिर्फ लालू के स्वजातीय उठा रहे थे ऐसा नहीं है। अग्री जाति के कुछ नेता भी बड़े-बड़े बाहुबली बन गए, क्योंकि बिहार में जातिवाद तीव्र था और लालू यादव ने अग्रों के साम्राज्य को ही तो खत्म किया था। बिहार में भूमिहार सरकारी जाति थे, ब्राह्मणों का लंबे समय तक शासन चला, राजपूत अपने आप को बाबू साहब कहते थे। आनंद मोहन उसी राजपूतों के नेता के रूप में उभर रहे थे, लेकिन लालू के विरोध में कोई इतना बड़ा, इतना बड़बोला, इतना प्रभावशाली नेता अपर कास्ट में नहीं था जैसा आनंद मोहन थे। तो फिर आनंद मोहन ने उग्र रूप अख्तियार किया। अपनी खूबसूरत पत्नी को गोगल्स पहना करके वो मंच पर लाते थे और लाखों की संख्या में भीड़ इकट्ठा होती थी। आनंद मोहन लालू के खिलाफ अग्री जातियों के लिए एक उम्मीद बनकर उभर चुके हुए थे। वो मंच पर जब बोलते थे कि वो एक दिन बिहार के मुख्यमंत्री बनेंगे, लालू यादव का, का वर्चस्व खत्म कर देंगे, तो अग्रों, अग्री जातियों को एक उम्मीद बचती थी। बिहार में जातिवाद ऐसा घिनौना स्वरूप ले चुका हुआ था कि अक्सर कहीं किसी जगह फसाद हुआ करते थे। उसी दौर में उन्नीस सौ चौरानवे की बात है, बिहार के मुजफ्फरपुर शहर, जो अग्रों का शहर माना जाता है, उस शहर में एक बाहुबली छोटन शुक्ला की हत्या हो जाती है। दरअसल छोटन शुक्ला एक छोटा मोटा भूमि माफिया हुआ करता था। उस छोटन शुक्ला को एक उम्मीद जगी, क्योंकि छोटन शुक्ला तब के बिहार के अग्रों के नेता रघुनाथ पांडे का पिछलग्गू था। छोटन को लगा कि बहुत हो गया माफियागिरी, हर माफिया की तरह उसे भी सफेद पोश बनने की चाहत होने लगी। उस समय आनंद मोहन अग्रों की तेजी से नेता के रूप में उभर रहे थे। मुजफ्फरपुर में लगातार लगातार मुजफ्फरपुर में अग्रों का प्रभाव प्रभाव बढ़ रहा था और उम्मीद आनंद मोहन बन रहे थे। उसी दौर में छोटन शुक्ला की हत्या कर दी बिहार में लालू प्रसाद यादव पार्टी के एक मंत्री का नाम आया इसमें बृज बिहारी सिंह का। बृज बिहारी सिंह जहां से विधानसभा चुनाव लड़ रहे थे, छोटन वहीं से अब चुनाव की आस में था आनंद मोहन की पार्टी से।
कहते हैं इसीलिए उस समय में मुजफ्फरपुर के एक सिनेमा हॉल के पास छोटन शुक्ला को सैकड़ों राउंड गोली ए के सैंतालीस से भून दिया गया। शरीर में इतनी छेद कर दिए गए कि एक फिल्म का डायलॉग याद आने लगा। बिहार में ए के सैंतालीस भी है, यह पता पहली बार चला। और इस मामले में आरोप बृज बिहारी सिंह पर लगा। फिर बृज बिहारी सिंह चूंकि पिछड़े के नेता थे, अग्रों को लगा कि अब उनका वर्चस्व खत्म हो गया। आनंद मोहन और तेजी से उठने लगे और उनके पीछे खड़े हो गए छोटन शुक्ला के छोटे भाई भुटकुन शुक्ला और मुन्ना शुक्ला। ये सब ताकत बन गए आनंद मोहन के। और छोटन शुक्ला के लाश को लेकर अगले ही दिन एक उग्र प्रदर्शन मुजफ्फरपुर में हुआ। उस उग्र प्रदर्शन का उद्देश्य ही था अग्रों को प्रवोक करना, लालू यादव के खिलाफ प्रवोक करना। लालू यही चाहते थे, लालू इसी का आनंद ले रहे थे। लालू को पता था कि जब तक अग्री जाति के तरफ से उनके खिलाफ जितना नफरत बढ़ेगा, उनका कद उतना बढ़ता चला जाएगा। लालू उस समय तक बिहार के बहुत बड़े नेता नहीं हुए थे। लालू जोर तोड़ से बिहार के मुख्यमंत्री बने थे, चालाकी में, धूर्तता में। लेकिन उन्नीस सौ चौरानवे में जो ही छोटन शुक्ला की हत्या हुई, उग्र हुआ अपर कास्ट के अग्रों का विरोध लालू यादव के खिलाफ, पिछड़े और एकजुट होने लगे। संख्या बल के आधार पे लालू ने एम वाई समीकरण को और तेज किया, पिछड़ों को जोड़ा और लालू का कद बढ़ता चला गया। लेकिन इसी बीच वैशाली से आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद ने चुनाव लड़ लिया, इसलिए क्योंकि वो महिला चुनाव क्षेत्र था, वो अग्रों का क्षेत्र था और लवली चुनाव जीत गई। लवली जो ही चुनाव जीती, वो एक, चूंकि वह खूबसूरत थी देखने में, लवली ने गूगल्स पहन करके L S college, Langat Singh college, उत्तर बिहार का सबसे दबंग कॉलेज, वहाँ छात्रों के बीच वो आई, भाभी भाभी कह करके अगले छात्रों ने उनका हौसला बढ़ाया और वहीं लवली आनंद ने कहा कि लालू यादव का वर्चस्व खत्म कर दूंगी, लालू को मिट्टी में मिला दूंगी, छह महीने बाद विधानसभा चुनाव है और मैं चुनाव जीत करके आऊंगी और बिहार के मुख्यमंत्री बनूंगी। चूंकि ये बात लवली इसलिए कह रही थी क्योंकि आनंद मोहन अब इस पूरे मामले में फंस गए थे। वह किस्सा भी दिलचस्प है। दरअसल फिर उस कड़ी को जोड़ता हूं। छोटन शुक्ला के बॉडी को लेकर के मुजफ्फरपुर में प्रदर्शन हो रहा था।
उसी बीच में राजपथ पर हो रहे, राष्ट्रीय राजमार्ग पर हो रहे प्रदर्शन के दौरान प्रदर्शनकारियों को उन्मादी भीड़ कहिए, उन्मादी भीड़ का नेतृत्व आनंद मोहन कर रहा था। आनंद मोहन के साथ छोटन शुक्ला का भाई भुटकुन शुक्ला, मुन्ना शुक्ला, लवली आनंद समेत कई बाहुबली नेता थे। सामने लाल बत्ती से आती हुई एक एम्बेसडर दिखाई दी। उस एम्बेसडर में गोपालगंज के डीएम जी कृष्णैया थे। सैंतीस साल के डी कृष्णैया की लोकप्रियता गोपालगंज में थी। गोपालगंज से ही लालू प्रसाद यादव का वास्ता था। लालू वहां के उसी गोपालगंज के ही गांव से लालू की उत्पत्ति हुई थी। गोपालगंज उनका कस्बाई क्षेत्र था और लालू के राह में कहते हैं कृष्णैया कई बार बाधा बन जाते थे। कृष्णैया के मुजफ्फरपुर में उस भीड़ ने मार के कुचल कुचल के, पत्थरों से कुचल कुचल के हत्या कर दी। आरोप के मुताबिक भुटकन शुक्ला को जब यह लगा कि कृष्णैया मरा है या जिंदा है, भुटकुन ने दनादन अपने ए के सैंतालीस से डीएम कृष्णैया पर कई सारी गोलियां चलाई। मुजफ्फरपुर के मेडिकल कॉलेज अस्पताल में कृष्णैया, डीएम कृष्णैया को भर्ती कराया गया, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। तब बिहार में एक लहर फैलाई गई कि जे कृष्णैया दलित हैं, डीएम हैं और बहुत गरीबी से उभर कर आए हैं। लालू यादव ने अब उसे भुनाना शुरू कर दिया कि इन अग्रों के नेताओं ने दलित की हत्या कर दी है। कृष्णैया की पत, की पत्नी उमा उस समय मात्र तीस साल की थी, अपने दो अबोध बच्चों के साथ। लालू प्रसाद यादव politics करने कृष्णैया के घर जब पहुंचे तो उमा ने वहां से उन्हें भगा दिया और कहा, मुझे अकेले छोड़ दीजिए। दरअसल उमा सब जानती थी कि इसके पीछे कौन है। ये कहानी बिहार में बाहुबल की उस दौर की है, उस जंगल राज की दौर की। लालू प्रसाद यादव और आनंद मोहन लगातार एक दूसरे के विरोधी दिखाई दे रहे थे, एक दूसरे को बर्बाद करने वाले दिखाई दे रहे थे। पब्लिक मंच पर आनंद मोहन गूगल्स पहन करके अपनी खूबसूरत पत्नी लवली आनंद के साथ जब होते थे तो युवाओं की भीड़ आकर्षित होती थी। आनंद मोहन अब बड़ा नाम हो चुके हुए थे। लालू विरोध में सबसे बड़ा चेहरा बिहार पीपल्स पार्टी का नेता। उसी आनंद मोहन को रास आने लगे नीतीश कुमार, क्योंकि नीतीश बिहार में लालू यादव के खिलाफ हो चुके हुए थे। उन्हें लगा कि लालू उनसे बहुत बड़े हो गए हैं। उन्होंने लालू के जंगल राज के खिलाफ एक मुहिम चलाई। एक्यूज थे आनंद मोहन, लेकिन यही आनंद मोहन धीरे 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 इनका कद इतना बढ़ता चला गया कि आनंद मोहन मेंबर पार्लियामेंट हो गए। उस दौर में बार बार लोकसभा चुनाव होते थे। छियानवे में लोकसभा चुनाव हुआ, उसमें आनंद मोहन सांसद बन गए। पत्नी भी शिवहर और वैशाली, ये दोनों क्षेत्र अग्रों की क्षेत्र थे, राजपूत बहुल क्षेत्र, और इन दोनों क्षेत्रों से आनंद मोहन और उनकी पत्नी लवली आनंद जीतने लगी। छियानवे के बाद अंठानवे, अंठानवे के बाद निन्यानवे, इसमें दो बार आनंद मोहन सांसद बनकर के मेंबर पार्लियामेंट बने और एक बार लवली आनंद। उसके बाद लवली कई बार विधायक रही, लेकिन 2007 में लोअर कोर्ट के फैसले ने आनंद मोहन को फांसी की सजा सुना दी। आनंद मोहन के साथ साथ कई और नेता को। भुटकुन शुक्ला उस दौर में उसकी हत्या हो चुकी हुई थी, उसी उसके बॉडीगार्ड ने ही भुटकुन की हत्या कर दी थी। कहते हैं बाहुबलियों की उम्र इतनी ही होती है। और फिर छोटन के साथ भुटकुन भी मारा गया और फिर उसके सबसे छोटे भाई मुन्ना शुक्ला ने बागडोर संभाल ली। लेकिन तब तक प्रभाव आनंद मोहन का कम होने लगा था। वो सजायाफ्ता अपराधी हो चुका था, फांसी की सजा हो चुकी हुई थी, लेकिन उसकी फांसी की सजा को पटना high court ने उम्र कैद में बदल दिया। बाकियों की भी उम्र कैद रही। सुप्रीम कोर्ट ने भी 2012 में आनंद मोहन को उम्र कैद की सजा सुनाई। आनंद मोहन तब से, मतलब 2007 से लगातार जेल में है। लेकिन कमाल की बात यह देखिए कि बिहार में जब तक लालू का दौर रहा, आनंद मोहन की मौज रहे, तब भी जब उसके ऊपर आरोप थे। आनंद मोहन अग्रों के नेता थे, लेकिन लालू यादव के सॉफ्ट कॉर्नर की बात धीरे धीरे लोगों को समझ में आने लगी थी कि ऐसा क्यों है। वही आनंद मोहन अब आरजेडी में हैं, ये चौंकाने वाली बात है। इसीलिए जिस नफरत से Aanndmohan Laluyadav से जातिवाद के नफरत में अपना ऑरा क्रिएट कर रहे थे, उसी लालू के पुत्र के पैर छू रहे थे आनंद मोहन के पुत्र। तो क्या बिहार में ये बदलाव जातिवाद में का, के खात्मे का दौर है? क्या अगड़े और पिछड़े बिहार में एक मंच पे आ रहे हैं और उसकी अगुवाई नीतीश कुमार कर रहे हैं? क्या पेट में दांत की बात जो लालू प्रसाद यादव नीतीश कुमार के लिए करते थे वो सच साबित हो रही है या बात कुछ और है? कमाल की बात यह है कि इस आनंद मोहन की सजा अभी समाप्त नहीं हुई।
और आनंद मोहन ने जिस व्यक्ति की हत्या की थी वो सिविल सर्विस का अधिकारी था, डीएम था, तेज तर्रार डीएम था। बिहार में डीजीपी के पद से रिटायर हुए अभयानंद जी कहते हैं कि जब गोपालगंज के वो एसपी थे और कृष्णैया डीएम थे तो अभयानंद जो बाद में बिहार के डीजीपी बने वो जबरदस्त प्रभावित थे जी कृष्णैया से। कहते हैं कि ऐसा अधिकारी, ऐसा तेज तरार अधिकारी मैंने जीवन में बहुत कम देखा। वो दलित परिवार से थे, बहुत गरीबी में पढ़े थे, लेकिन उनके अंदर जो तेजस्विता थी उसकी मिसाल नहीं। तो फिर क्यों उसे मारा गया, क्यों कृष्णैया को मारा गया? सिर्फ इसलिए क्योंकि वो दलित है और उसकी हत्या यदि आनंद मोहन या अग्री जाति के नेता करेंगे तो लालू को फायदा होगा और फिर उसके बाद लालू अपनी राजनीति चमकाएंगे। राजनीति में कहते हैं कि अक्सर कि जो विरोधी होता है, दिखाई देता है, वो दरअसल वही असली दोस्त होता है। तो सालों तक पूरी जिंदगी लालू विरोध की राजनीति चमकाने वाले आनंद मोहन लालू की शरण में कैसे आए? और जब लालू की शरण में आए, नीतीश कुमार ने जब अध्यादेश जारी करके संस-, बिहार जेल अधिनियम में संशोधन करके आनंद मोहन को छुड़वाया, उसके साथ साथ 27 लोग बाहर आ जाएंगे, कई माफिया, अलग-अलग जाति के बाहुबली। दरअसल बिहार में यही खुश करने का तरीका है। आनंद मोहन राजपूत जाति से आते हैं, वैशाली और शिवहर राजपूत बहुल क्षेत्र है। लालू प्रसाद यादव की पार्टी में अभी एक भी सांसद नहीं है। बिहार के 40 लोकसभा सीटों में एक भी सीट लालू के पास नहीं है। उनचालीस सीट bjp के पास है और एक सीट congress के पास। ऐसे में लालू प्रसाद यादव को 2014 का लोकसभा चुनाव याद आ रहा है, जब उनकी पार्टी से 4 सांसद बने थे, जिसमें से 3 राजपूत जाति की हैं। यहीं से वो चाबी खुलती है कि आनंद मोहन आरजेडी के लिए क्यों जरूरी है। लालू की पार्टी एमवाई समीकरण की कही जाती है, लेकिन 2014 के लोकसभा चुनाव में लालू ने पूरे बिहार में अपने नेताओं को खड़ा किया, लेकिन मात्र 4 एमपी जीत पाए लालू के। 2019 में उसका भी सफाया हो गया और 2014 में जो 4 एमपी थे उसमें से 3 राजपूत जाति से थे। लालू इसी कमजोर कड़ी को तलाश रहे हैं। दरअसल राजपूत नेता सालों तक आरजेडी के सांसद रहे रघुवंश प्रसाद सिंह की मौत हो गई है। दूसरे राजपूत नेता भी की भी मृत्यु हो चुकी हुई है। जगदानंद सिंह जो राजपूत नेता हैं, बिहार में आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, लालू यादव के बच्चों से उनकी बनती नहीं है। ऐसे में राजपूत नेता एक चाहिए था, तो उसी राजपूत नेता को तलाश करके निकाला गया, तलाश करके निकाला गया, जिसने अपनी पूरी जवानी दिखाने के लिए लालू के खिलाफ शुरू किया।
आनंद मोहन कोई सामान्य नेता नहीं थे, युवा अवस्था में ही वो क्रांतिकारी थे। जब बिहार में छात्र आंदोलन से परिवर्तन की का शंखनाद हुआ था, जब बिहार के सहयोग से केंद्र में congress की सत्ता बदली थी, उस समय बिहार में एक युवक था जिसने तब के भारत के प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई को पटना में काला झंडा दिखाया था। जब बिहार में उस समय की प्रधानमंत्री की लोकप्रियता थी, बिहार congress के खिलाफ मुहिम चला रहा था। कहने का मतलब यह कि आनंद मोहन शुरुआत से एक चेहरा थे, लेकिन बाद में वो एकाएक अग्रों के नेता उस दौर में बने जब लालू पिछड़ों की राजनीति करने लगे थे। आनंद मोहन मंडल कमीशन के, मंडल आयोग के सबसे पुरजोर विरोधी और लालू मंडल के सबसे बड़े प्रणेता। आज वही आनंद मोहन और लालू प्रसाद यादव के बच्चों के बीच गलबहियां हो रही है। लालू प्रसाद और आनंद मोहन की पार्टी का मिलन हो रहा है। मिलन क्या हो रहा है? आनंद मोहन तो लालू यादव की पार्टी में समा गए हैं। तो क्या सजा याफ्ता अपराधी, सरकारी अधिकारी, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का सजा याफ्ता हत्या का अपराधी बिहार में अग्रों का नेता होगा? यह सवाल इसलिए भी उठ रहा है कि आनंद मोहन का विरोध भारतीय जनता पार्टी भी नहीं कर रही कि आनंद की रिहाई क्यों हुई। नीतीश कुमार का विरोध वो कर रहे हैं कि नीतीश ने आनंद मोहन को रिहा करवाया, लेकिन आनंद मोहन की रिहाई का विरोध नहीं कर रहे। इससे साफ लगता है कि बिहार अब भी जातिवाद के नशे से निकल नहीं पाया है। अब आनंद मोहन छुट्टा घूमेंगे, बड़े नेता बनेंगे। उस दौर में जब Uttar Pradesh में माफियाओं का खात्मा हो रहा है, बिहार में ऐसे ऐसे लोग अब जेल से बाहर निकलेंगे। ये कहानी आनंद मोहन और उस लालू प्रसाद यादव की है, जो दिखने के लिए तो एक दूसरे के पुरजोर विरोधी रहे, लेकिन दिखाई यही दिया कि कैसे वो एक दूसरे के लिए काम करते थे। ये वीडियो विश्लेषण आपको कैसा लगा? इसके कंटेंट यदि पसंद आए तो विश्लेषण को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।